नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP News और मैं हूं आपके साथ आलोक शुक्ला। ओडिशा के भुवनेश्वर में PM मोदी आज नौ भारत ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे। इस पर केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि अब लगभग सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को वंदे भारत एक्सप्रेस से जोड़ा जा चुका है। उन्होंने कहा कि PM मोदी 11 राज्यों में कनेक्टिविटी को बेहतर बनाने के लिए लगातार 9 वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखाने वाले हैं। इसके साथ ही धर्मेंद्र प्रधान ने ट्रेनों की विशेषता भी बताई है। दिल्ली विश्वविद्यालय छात्र संघ चुनाव में एबीवीपी ने तीन सीटों पर जीत हासिल कर ली है। इसमें अध्यक्ष पद, सेक्रेटरी और ज्वाइंट सेक्रेटरी पद शामिल है। वहीं उपाध्यक्ष पद पर एनएसयूआई ने जीत हासिल की है। एबीवीपी के तुषार डेढ़ा ने अध्यक्ष पद पर जीत हासिल की। उपाध्यक्ष पद पर एनएसयूआई के अभि दहिया विजेता रहे, जबकि सचिव पद पर एबीवीपी की अपराजिता और संयुक्त सचिव पद पर सचिन बासला ने जीत दर्ज की है। नतीजे आने के बाद से ही दिल्ली यूनिवर्सिटी में जश्न का माहौल बन गया है। एबीवीपी की शानदार जीत पर केंद्रीय मंत्री अमित शाह और बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने एबीवीपी के सभी कार्यकर्ताओं को बधाई दी है। एशियन गेम्स 2023 में भारत का खाता खुल चुका है। भारत को पहला मेडल शूटिंग के लिए खेल में मिला है। भारतीय महिला शूटिंग टीम ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए रजत पदक जीत लिया है। मेहुली घोष, आशी चौकसे और रमिता की तिकड़ी ने 10 मीटर एयर राइफल में कुल 1886 पॉइंट्स अर्जित करते हुए देश को पहला सिल्वर मेडल दिला दिया है। बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी की अपमानजनक टिप्पणी का मामला अब गर्माता जा रहा है। विपक्षी नेता रमेश बिधूड़ी के खिलाफ कार्रवाई की मांग हो रही है। इसी कड़ी में अब हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और वरिष्ठ कांग्रेसी नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा का बयान भी सामने आया है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने रमेश बिधूड़ी की टिप्पणी को निंदनीय बताते हुए कहा कि सदन की कुछ गरिमाएं होती हैं जिनका किसी को भी कभी उल्लंघन नहीं करना चाहिए। आपको बता दें कि नई संसद में बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी ने बहुजन समाज पार्टी के सांसद दानिश अली के खिलाफ अपमानजनक भाषा का प्रयोग किया था। इसके बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सदन में माफी भी मांगी थी, लेकिन विपक्षी दल बिधूड़ी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग कर रहा है। केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने तमिलनाडु के कोयम्बटूर में श्री कृष्णा स्टेडियम का उद्घाटन किया। इस दौरान अनुराग ठाकुर ने पौधारोपण भी किया और ग्रुप फोटो भी खिंचाई है। अनुराग ठाकुर ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि एक शैक्षणिक संस्थान विश्व स्तरीय सुविधा का निर्माण कर सकता है। ये सुविधा कई अन्य लोगों को आगे आने और तमिलनाडु और अन्य हिस्सों में ऐसी सुविधाएं बनाने के लिए प्रेरित करेगा। उन्होंने कहा कि अगर अन्य संस्थान भी ऐसा कुछ बनाएंगे तो खेल के क्षेत्र में कोई भी भारत को हरा नहीं सकता है। आने वाले महीनों में त्योहारों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। नवरात्रि, दशहरा व दिवाली जैसे त्योहारों की शुरुआत हो जाएगी। इन्हीं त्योहारों को लेकर यूपी की योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार ने अब नवरात्रि, दशहरा और दिवाली पर बिजली न काटने के निर्देश भी दिए हैं। विभागीय अधिकारियों को मामले में जरूरी निर्देश दिए गए हैं। इस दौरान शटडाउन नहीं लेने का निर्देश दिया गया है। वहीं अनुरक्षण के कार्य त्योहार से पहले ही पूरा करने के निर्देश दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर से हैरान कर देने वाला एक मामला सामने आया है। दरअसल सिद्धार्थनगर में डुमरियागंज थाना क्षेत्र के एक चौराहे पर पुलिस का अमानवीय चेहरा हर कोई देखकर सिहर गया है। वायरल हो रहे इस वीडियो में डुमरियागंज पुलिस का एक जवान दिव्यांग व्यक्ति को जमकर पीटता हुआ नजर आ रहा है।
दिव्यांग की इस तरह से पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के साथ ही यूपी पुलिस अब सवालों के घेरे में आ चुकी है। बताया जा रहा है कि सिद्धार्थनगर में डुमरियागंज पुलिसकर्मी और एक होमगार्ड ने एक दिव्यांग की जमकर पिटाई कर डाली। घटना से संबंधित एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हुआ है, जिसे घटनास्थल पर मौजूद किसी शख्स ने अपने कैमरे में कैद कर सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। फिलहाल वीडियो के सामने आने के बाद सिद्धार्थनगर पुलिस के साथ ही यूपी पुलिस पर भी सवाल उठने लगे। नोएडा में आए दिन कुत्तों के काटने की घटनाएं सामने आती रहती हैं, लेकिन नोएडा के सेक्टर 75 स्थित AIIMS golf avenue housing society में कुत्तों से संबंधित एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है। यहां कुत्ते का पोस्टर हटाने को लेकर एक महिला ने युवक का कॉलर पकड़कर उससे अभद्रता करते हुए मारपीट कर ली है। इसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप लगातार जुड़े रहिए TNP News के साथ। नमस्कार।